Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. आज हम देखेंगे स्मॉल फाइनेंस बैंक्स क्या होते हैं। आपने अभी देखा होगा रिसेंटली उज्जीवन फाइनेंस, ये जो कंपनी है उनका उसका जो सब्सिडरी है Ujjivan finance small finance bank, इस सब्सिडरी की लिस्टिंग आने वाली है, आईपीओ आने वाला है 2 से 4 दिसंबर के बीच में। अराउंड 36 टू 37 के बीच में प्राइस बैंड है, 400 का लॉट साइज है। तो बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट भी है। हमने एक छोटा सा एनालिसिस भी आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश की है। आने वाले दिनों में कंपैरिजंस भी हम प्रेजेंट करेंगे, बट बहुत सारे क्वेरीज आने शुरू हो गए थे कि सर ये स्मॉल फाइनेंस बैंक होता क्या है, ये कंसेप्ट डेवलप क्यों हुआ है, तो ये हम समझाने के लिए आपको आपके सामने आए हैं विद this video. तो स्मॉल फाइनेंस बैंक्स क्या होते हैं कि भाई हमारे पास बड़े बड़े बैंक्स है, HDFC bank है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, ICICI bank है, हमारे पास येस बैंक भी है, हमारे पास कोटक बैंक है, तो बहुत सारे बैंक्स है हमारे पास। फिर भी हम ये स्मॉल फाइनेंस बैंक्स क्यों आ रहे हैं इंडिया में? तो नॉर्मली क्या होता है कि ये जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं, बड़े बैंक्स होते हैं ना, ये बड़े प्रॉफिट्स की तरफ ज्यादा ध्यान देते हैं और छोटे छोटे ये जो अनसर्व्ड और अंडरसर्व्ड जो कस्टमर्स होते हैं, जैसे कि फार्मर्स हुए या फिर micro एंड स्मॉल बिजनेसमैन हुए, या फिर आप छोटे छोटे ये जो ठेलेज वगैरह लगाते हैं वो सारे लोग हो गए, तो इनको क्रेडिट अवेलेबल नहीं होता इमीडिएटली। तो उसके लिए उन्होंने ये स्मॉल फाइनेंस बैंक्स को प्रमोट किया है। पहले बहुत सारे माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस होते थे जो इनको सर्व करते थे और एक बहुत ही exorbitant type of interest charge करते थे। हमने एक एग्जांपल भी बताया था आपको कि किसी को अगर 1000 रुपए चाहिए से सपोज 4-5 दिनों के लिए, और आप उससे बोलोगे भाई 1000 रुपए देता हूं, 4-5 दिनों बाद मुझे 1100-1200 रुपए दे देना, तो उसे लगता है ठीक है 100-200 रुपए ले रहे मेरे से ये एक्स्ट्रा। बट अगर आप उसको एनुअलाइज्ड यील्ड करोगे तो वो बहुत बड़ी हो जाएगी। तो आरबीआई के ध्यान में आ गया कि भाई ये चीजें ऐसी नहीं होनी चाहिए, इसके लिए भी प्रॉपर स्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए। तो उन्होंने बोला चलो हम एक काम करते हैं, हम स्मॉल फाइनेंस बैंक्स का मतलब एक नया रूलिंग लाते हैं जो आरबीआई के अंडर ही होगा, कंप्लीटली प्रॉपरली आरबीआई के रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से मैनेजमेंट होगा। तो फिर वहां पे ये सारी चीजें डेवलप होनी शुरू हो गई। तो फिर उन्होंने लाइसेंस देना शुरू किया। अराउंड 70-80 लोगों ने एस्पिरेशंस दिखाए थे कि हमें स्मॉल फाइनेंस बैंक बनने का लाइसेंस दीजिए, तो आरबीआई ने वहां पे 10-11 लोगों को ही लाइसेंस दिया, जिसमें से ये उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक एक है। तो नॉर्मली इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि किसको देना है, मतलब सर्व करना है unserved and underserved categories of our society, तो उनको ये लोन्स देते हैं, या फिर इनकी सेविंग्स के ऑप्शंस भी होने चाहिए। मतलब यहां अगर इनके जो फर्दर ऑब्जेक्टिव्स जो होने चाहिए वो होना चाहिए प्रोविजन ऑफ सेविंग्स व्हीकल। तो first is provision of savings vehicles.
अब प्रोविजन ऑफ सेविंग्स व्हीकल्स मतलब क्या कि भाई आप सेविंग अकाउंट ओपन करो, आप करंट अकाउंट ओपन करो, आप चाहो तो फिक्स्ड डिपॉजिट्स करो, यानी कि सेविंग्स करना शुरू करो। एक बार आपके सेविंग्स होने शुरू हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली एसेट्स सामने दिखने हो जाएंगे और आपका एक फाइनेंशियल प्रोफाइल जो होगा ना, एक डिसिप्लिन प्रोफाइल होगा। तो इसके लिए प्रोविजन ऑफ सेविंग्स। और दूसरा ऑब्जेक्टिव जैसे हमने बताया था कि क्रेडिट का एक्सेस होना चाहिए प्रॉपर, इनको क्रेडिट का एक्सेस प्रॉपर होना चाहिए कि भाई हाँ ठीक है, अगर आपने एक बार saving account current account open कर लिया तो आप बैंक में जाना शुरू कर दोगे, फिर आपको लगेगा यार मुझे कुछ थोड़ा बहुत लोन चाहिए मेरे बिजनेस को हेल्प करने के लिए, फिर वहां पे आपको बैंक, अगर आपका एक सेविंग्स का प्रोफाइल बिल्ड हो गया, आपका अकाउंट डेवलप हो गया, तो फिर वहां से बैंक आपको लोन्स भी देता है। क्रेडिट एक्सेस मतलब क्रेडिट क्या होता है? क्रेडिट यानी कि बैंक जो आपको लोन्स देता है या फिर बैंक के जो एडवांसेस होते हैं, ये अलग अलग नाम यूज किए जाते हैं। तो बहुत बार आप लोगों ने देखा होगा कि ये नाम नॉर्मली हमारे लिए बहुत फैमिलियर है, बट एडवांसेस या फिर क्रेडिट ये नाम हमारे साथ ज्यादा फैमिलियर नहीं है। तो हमने जस्ट एक्सप्लेन करने के लिए आप लोगों के सामने ये सब चीजें रखने की कोशिश की है दोस्तों। तो ये जो क्रेडिट एक्सेस है ये किसको देना चाहिए? तो ये फार्मर्स को देना चाहिए, स्मॉल एंड marginal farmers या micro एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस, इनको ये एक्सेस मतलब ये क्रेडिट का एक्सेस होना चाहिए। ये एक बेसिक ऑब्जेक्टिव के साथ ये सारी चीजें शुरुआत हुई है। तो ये small finance bank को रूल्स एंड रेगुलेशंस कौन से एप्लीकेबल होते हैं? तो ये small finance bank को भी नॉर्मली आरबीआई के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो होते हैं। जैसे कि प्राइवेट सेक्टर बैंकिंग के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो सिर्फ एफडीआई की लिमिट जो है 74% ही है, इसमें भी फॉरेन डायरेक्ट Invesment हो सकती है, उसमें कोई प्रॉब्लम यहां पे नहीं है। दूसरा, इनका जो lending होना चाहिए, ये जो बैंक्स है ये जो lending करते हैं उसका एटलीस्ट 75% lending जो है, एटलीस्ट 75% का जो lending है वो प्रायोरिटी सेक्टर lending होना चाहिए। और नॉर्मली ये जो प्रायोरिटी सेक्टर lending है ना, ये पूरा का पूरा एलोकेशन जो है ऐसी जगह पे है जहां पे कमर्शियल बैंक्स ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होते, इसलिए इवन कमर्शियल बैंक्स को भी सम परसेंटेजेस मैंडेटरी किए हुए हैं। बट यहां तो जो परसेंटेजेस दिए गए हैं, मतलब 100 रुपए का टोटल लोन बुक है आपका, तो उसमें से 75 रुपीज का लोन बुक जो होना चाहिए वो प्राइवेट सेक्टर lending को होना चाहिए। प्राइवेट सेक्टर lending मतलब सारे ये अनसर्व्ड एंड अंडरसर्व्ड वाले सेक्टर्स होंगे ना, जैसे कि फार्मिंग हुआ, small micro and small enterprises हो गए, तो उनको ही मेजर मेजर यहाँ पे फंडिंग होनी चाहिए। जहां पे नॉर्मली ये कमर्शियल बैंक ज्यादा जाना पसंद नहीं करते, उनको लगता है यार ये छोटे छोटे अमाउंट से कहां दिमाग लगाएंगे, इससे अच्छा बड़े लोन्स पे हम ध्यान देते हैं। बट यहाँ पे इनको कोई रेस्ट्रिक्शन है क्या वैसा कि भाई आप बड़े लोन्स नहीं दे सकते हो? तो डेफिनेटली वो भी सारी चीजें यहाँ पे डेवलप हुई है कि इनका जो फोकस होना चाहिए मेजरली इधर ही होना चाहिए। इसीलिए 75% तक का जो lending है वो प्रायोरिटी सेक्टर lending होगा। तो ऑटोमेटिकली इसमें से क्या हो जाएगा कि ये जो बैंक्स होंगे ना, ये हमेशा रिटेल ओरिएंटेड बैंक्स ही रहेंगे। जैसे कि हम बोलते हैं आईसीआईसीआई बैंक या फिर एसबीआई या फिर आपका पसंदीदा येस बैंक, ये बैंक्स में जो प्रॉब्लम्स हुई है मेजरली होलसेल बैंकिंग, ये जो होलसेल लोन्स दिए गए, कॉर्पोरेट लोन्स दिए गए, जहां पे एनपीएस के प्रेशर बहुत ज्यादा क्रिएट हुए, और इसीलिए वो एनपीएस के प्रेशर, अभी जैसे उज्जीवन Small finance bank के बारे में हमने जो वीडियो बनाया था उसमें हमने आपको बताया था 0.9% का जो है वो ग्रॉस एनपीए है उज्जीवन Small finance bank का, and 0.3% is their net NPA. तो आप समझ सकते हो ये कम होने का रीजन भी वही होता है क्योंकि यहां अच्छा खासा जो lending है वो रिटेल ओरिएंटेड lending है, तो वहां नॉर्मली उन लोगों को बार बार क्रेडिट लगता रहता है, तो वो अपना क्रेडिट प्रोफाइल ऑटोमेटिकली मेंटेन रखते हैं और वहां से ये इनका बिजनेस भी स्मूथली चलता है। तो ये आप लोगों ने हमेशा देखना चाहिए। Then इसमें और एक क्या इनका है, 50% जो लोन्स है इनके जो इन्होंने दिए हुए हैं, 50 दे सकते हैं ये Small finance bank, उसमें से 50% लोन जो होने चाहिए वो अप टू 25 लाख होने चाहिए। तो ये एक ऑटोमेटिकली मतलब 25 लाख के नीचे के ही लोन, एटलीस्ट 50% जो लोन्स दिए गए हैं वो 25 लाख के नीचे के होने चाहिए। तो ये और एक तरीका हो गया कि इनको कैसे रिटेल lending में ही रखना है। 75% प्रायोरिटी सेक्टर lending हो गया तो ऑटोमेटिकली ये जो कंडीशन है वो अप्रूव हो जाएगी। बाकी ये कितने भी deposits एक्सेप्ट कर सकते हैं, कितने भी सेविंग अकाउंट में आप पैसा रख सकते हो, करंट अकाउंट में आप पैसा रख सकते हो, उसमें कोई रेस्ट्रिक्शंस यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो ये सारी चीजें आप लोगों ने देखनी चाहिए। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा अभी कि बहुत सारे इवन अर्बन एरियाज में भी ये लोग अपने बैंक्स के ब्रांचेस ओपन कर रहे हैं, अच्छा खासा बिजनेस ग्रोथ रखने की कोशिश यहाँ पे हो रही है। आरबीआई ने बोला है इनको कि भाई जब से हमने आपको लाइसेंस दिया, आपने ऑपरेशन शुरू किए हैं, सॉरी ऑपरेशन जब से शुरू किए तब से लेके 3 साल के अंदर आपको लिस्टिंग करनी होगी यहां पे। अब लिस्टिंग क्यों करनी है? क्योंकि ये जो प्रमोटर्स है इनको अपना स्टेक नीचे लाना है। तो ये प्रमोटर्स के भी कुछ कंडीशन है जो हम आप लोगों को बताएंगे अभी। जैसे कि एक पहला कंडीशन, इंडिविजुअल्स और प्रोफेशनल्स जो 10 साल का एक्सपीरियंस है जिनका एनबीएफसीज में या फिर बैंकिंग में, एनबीएफसीज यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज या फिर बैंकिंग में, वो ये लोग स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए इक्विटी कैपिटल जो पेड अप इक्विटी कैपिटल है एटलीस्ट 100 करोड़ रुपीस लगेगा, ऐसा इनका कहना है। और उस 100 करोड़ में से एटलीस्ट 40% का जो कैपिटल होगा वो प्रमोटर ने इनिशियली डालना चाहिए। और नेक्स्ट 12 सालों में प्रमोटर ने अपना जो स्टेक है वो 26% के नीचे लाना चाहिए। तो ये कुछ कंडीशंस RBI ने इनके पास रखे हुए हैं। बाकी एफडीआई वगैरह का हमने आपको बोल दिया कि नॉर्मल जैसे बैंकिंग प्राइवेट बैंकर्स के लिए जो रेगुलेशंस है, जैसे कि 74% एफडीआई अलाउड है, तो वो सारे rules and regulations even small finance bank के लिए भी अवेलेबल है। ये काफी इंटरेस्टिंग फील्ड डेवलप हो रही है दोस्तों small finance bank की। तो हम चाहेंगे कि बहुत क्लोजली वॉच रखिए। हम आने वाले समय में ये जो लिस्टेड बैंक्स है small finance bank, उनका कंपैरिजन करने की कोशिश करेंगे उज्जीवन के small finance bank के साथ, क्योंकि आईपीओ आ रहा है तो it's better कि आप लोगों के सामने ये बहुत सारी चीजें और ओपन अप हो जाए, ताकि आप लोग भी डिसाइड कर पाओ कि भाई कौन से बैंक को आप लोगों ने इन्वेस्ट करना चाहिए। ये एक बिजनेस प्रोफाइल के हिसाब से अगर आप देखोगे तो छोटे छोटे लोन देने की वजह से इनके जो इंटरेस्ट मार्जिन्स होते हैं, नेट इंटरेस्ट मार्जिन्स बहुत ज्यादा होता है। जैसे हमने आप लोगों को समझाया था अभी पहले कि भाई अगर किसी को 10,000 रुपए दे रहे हो 6 महीने के लिए और वो अगर आपको 1100 रुपए वापस कर रहा है 6 महीने के बाद, तो वो 10% का भले ही इंटरेस्ट हो एब्सोल्यूट टर्म्स पे, बट एनुअलाइज टर्म्स पे वो 20% हो जाता है और वहां पे इनके मार्जिन्स बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाते हैं। और अगर एनपीएस भी अंडर कंट्रोल रख रहे हैं ये बैंक्स तो बहुत ही बढ़िया चीज है। तो हम आशा करते हैं कि ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा दोस्तों। दोस्तों 12,000 पे Nifty index trade हो रहा है, तो ये जो all time high new high index ने लिया है, इसलिए हमने न्यू हाई ये कूपन कोड लॉन्च किया है। अगर आप कॉम्बो ऑफर्स लोगे अलग अलग हमारे जो रिसर्च प्रोडक्ट्स एडवाइजरी, तो आपका डिस्काउंट जो है वो 27% तक भी जा सकता है। तो जरूर इस चीज का लाभ उठाइएगा दोस्तों। अगर अभी तक आपने हमारा ऐप डाउनलोड नहीं किया तो प्लीज गूगल प्ले स्टोर को विजिट कीजिए, वहां से आप लोग हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो। वहां से आप हमारे सारे रिसर्च सब्सक्रिप्शंस या फिर एडवाइजरी सर्विसेज को भी एक्सेस कर पाओगे। डिटेल्स वहां पे अवेलेबल है। और अगर आप लोगों का फ्री Financial Plan बनाना चाहते हो तो वो बेसिक Financial Plan एकदम फ्री है, वहां पे हम कोई चार्जेस नहीं लेते। तो जरूर हमारी वेबसाइट investyadnya.in को विजिट कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। जय हिंद।